अमेरिका की शक्ति को मुकाबला देने के लिए कुछ विकल्प जो है, जो क्षेत्रीय संगठन है, उसके रूप में विश्व स्तर पर उभर कर आ रहे हैं। सत्ता के ये जो विकल्प हैं या ऑल्टरनेटिव्स हैं, वो है यूरोपीय संघ, ASEAN, चीन, भारत, BRICS, ISRAEL और रूस जैसे देश भी। क्षेत्रीय संगठन बनाने के जो उद्देश्य होते हैं, वे जो मेंबर्स होते हैं, उनके लिए आर्थिक वृद्धि, सामाजिक प्रगति, सांस्कृतिक विकास लाना होता है तथा एक सामूहिक आत्मनिर्भरता को भी बढ़ावा देना होता है। एक दूसरे की समस्याओं को आपसी विश्वास, सूझबूझ के साथ सॉल्व करना होता है और अन्य देशों के साथ या अन्य संगठनों के साथ भी सहयोग करना होता है और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ भी सहयोग और कोऑपरेट करना होता है। आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, तकनीकी और वैज्ञानिक क्षेत्रों में आपसी सहयोग को बढ़ावा मिलता है। अगस्त 1967 में पाँच देश थे साउथ ईस्ट एशिया के, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड। इन्होंने बैंकॉक में ये मिले और वहाँ पे इन्होंने घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए और उसी से ASEAN की स्थापना हुई। इसका मुख्य उद्देश्य आर्थिक विकास को तेज करना था और सामाजिक और सांस्कृतिक विकास भी उसको भी हासिल करना था। कानून का शासन या रूल ऑफ़ लॉ और यूनाइटेड नेशंस या संयुक्त राष्ट्र संघ के नियमों का पालन करके क्षेत्र में शांति और एक परमानेंसी या स्थायित्व को बढ़ावा देना था। ASEAN एक सक्सेसफुल संगठन रहा है और ये अनौपचारिक है, टकराव रहित मीन्स आपस में इनके झगड़े जो हैं बहुत ही कम हैं, मतभेद बहुत कम है और सहयोगात्मक मेल मिलाप का एक नया एग्ज़ाम्पल या उदाहरण पेश किया है और इसी को ASEAN शैली भी कहा जाता है। ASEAN के जो प्रमुख स्तंभ हैं या पार्ट्स हैं वो हैं एक इनका सुरक्षा समुदाय है, आर्थिक समुदाय है और एक सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय है। ASEAN का सुरक्षा समुदाय क्षेत्रीय विवादों को सैनिक टकराव से बचाना चाहता है और शांतिपूर्ण तरीके से सभी जो इनके आपसी मतभेद हैं उनका सोल्यूशन चाहता है। ASEAN आर्थिक समुदाय का उद्देश्य जो है, जो इसके सदस्य देश हैं उसको एक साझा बाज़ार दे और उसका उत्पादन आधार तैयार करना ताकि इस क्षेत्र की आर्थिक विकास जल्दी हो सके। और ASEAN का सामाजिक सांस्कृतिक जो समुदाय, इसका उद्देश्य है कि ये आपस में टकराव रहित होकर बातचीत करें, सहयोग करें और सांस्कृतिक आदान प्रदान भी कर सकें। Association of South East Asian Nations देशों का संगठन बन गया है और इसका मुख्य उद्देश्य वही है कि दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्र में आर्थिक सहयोग व विकास को बढ़ावा देना। शीत युद्ध के समाप्ति के उपरांत ASEAN ने क्षेत्रीय सहयोग और विकास की दिशा में काफ़ी प्रगति की है और यह आर्थिक सहयोग जो संगठन है, यह विश्व में एक उभरती हुई आर्थिक शक्ति बन गया है। भारत ने भी ASEAN के महत्व को देखते हुए 1991 में अपना पूर्व की ओर देखो की नीति के अंतर्गत दो दशकों से ASEAN देशों के साथ एक मल्टीलेटरल और बायलैटरल साझेदारी को मजबूत करने का भी प्रयास किया है। दक्षिण पूर्वी एशिया के क्षेत्र में शांति और स्थिरता को सुनिश्चित करता है ये, और इसके सदस्य जो राष्ट्र हैं वे शांतिपूर्ण तरीकों से अपने मतभेदों पर चर्चा करते हैं और उसका समाधान करने की कोशिश करते हैं। सदस्य राष्ट्रों में सामाजिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्रों में भी आपसी सहयोग बढ़ावा मिल रहा है। भारत ने ASEAN के दो सदस्य जो देश हैं, सिंगापुर और थाईलैंड, उनके साथ मुक्त व्यापार या फ्री ट्रेड के समझौते भी किए हैं। ASEAN विजन 2020 के तहत एक ASEAN सुरक्षा समुदाय, आर्थिक समुदाय तथा ASEAN सामाजिक एवं सांस्कृतिक समुदाय बनाने की संकल्पना की गई है। चाइना या चीन में 1949 में समाजवादी क्रांति हुई, जिसके द्वारा साम्यवाद शासन की स्थापना की गई और ये माओ के नेतृत्व में ये क्रांति हुई थी और शुरू में ये एक साम्यवादी अर्थव्यवस्था को अपनाया गया था, लेकिन चीन ने आहिस्ता आहिस्ता कर कर अपनी जो आर्थिक और व्यापारिक क्षेत्र है उसको उन्होंने धीरे धीरे खोलना शुरू कर दिया है। 1978 में चीनी नेता डेंग शियाओपिंग ने खुले द्वार या ओपन डोर की नीति की घोषणा करी और जिसके तहत आर्थिक सुधारों की शुरुआत की गई। चीनी नेताओं ने जो है विवेकपूर्ण निर्णय लिया और उन्होंने सोवियत संघ का या रूस का आर्थिक मॉडल जो शॉक थेरेपी था उसको ना अपनाकर चरणबद्ध ढंग से अपनी अर्थव्यवस्था को विश्व बाजार के लिए खोला और उसके साथ जोड़ने की कोशिश की। 1982 में उन्होंने अपने कृषि का निजीकरण किया और 1998 में चीन ने औद्योगिकरण का भी या इंडस्ट्रीज का भी निजीकरण किया ताकि विदेशी जो निवेशक हैं या इन्वेस्टर्स हैं वो आकर्षित हो सकें। चीन ने आर्थिक विकास के लिए विशेष आर्थिक क्षेत्रों की स्थापना करी। कृषि एवं उद्योग के निजीकरण से चीन की आर्थिक व्यवस्था को जो है बहुत ही मजबूती मिली। चीन की विशाल जनसंख्या या पॉपुलेशन, उसका बड़ा भूभाग या टेरिटरी, संसाधन या रिसोर्सेस, उसकी क्षेत्रीय स्थिति तथा राजनीतिक प्रभाव जो एक कम्युनिस्ट पार्टी का जो वर्चस्व है उससे इसकी आर्थिक स्थिति जो है प्रभावशाली बन गई है।
चीन बड़ी तेज़ी से सैनिक एवं आर्थिक रूप से विकास करके अमेरिका के जो मुकाबले है, उसकी सत्ता का एक विकल्प के रूप में उभर कर आ रहा है। बी आर आई सी एस या BRICS इस संगठन की स्थापना 2006 में हुई थी और इसका जो शुरुआती इसके देश थे वो थे ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और अब इसमें दक्षिण अफ्रीका को भी शामिल कर लिया गया है। BRICS एक ताकतवर संगठन बन चुका है और इसकी जो पाँच अर्थव्यवस्थाएँ हैं या जो इकोनॉमिक पावर्स हैं वो काफ़ी पावरफुल होती जा रही है विश्व के को आर फाइव के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये जो पाँच देश हैं, इनकी जो करेंसी है या मुद्रा है, उनका नाम जो है आर से शुरू होता है। जैसे कि आप इंडिया ले लो, रुपीस, RUSSIA ले लो, रूबल। BRICS के सभी जो देश हैं, वह डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं या न्यू इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ हैं और इनकी अर्थव्यवस्था तेज़ी से बढ़ रही है। पाँचों जो BRICS के देश हैं, उन एक अनुमान के अनुसार इनकी टोटल जो विदेशी मुद्रा भंडार है, वो चार खरब अमेरिकी डॉलर का योगदान करते हैं विश्व के आर्थिक स्थिति पर या व्यापार पर। BRICS देशों का जो वैश्विक जीडीपी है वो 23 परसेंट का योगदान करता है और विश्व व्यापार में लगभग 18 परसेंट हिस्सेदारी है इस इन देशों की। यह समूह पश्चिमी शक्तियों के मुकाबले पे तैयार किया गया था, लेकिन अभी तक यह स्पष्ट नहीं है कि BRICS समूह कितना प्रभावशाली बना है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य यही था कि वर्ल्ड के जो बाजार है विश्व में, वो उसमें अमेरिकी डॉलर से ही सारा ट्रेड किया जाता है और BRICS देश का ये ऑब्जेक्टिव है या लक्ष्य है कि वो इस मुद्रा की जगह, मतलब अमेरिकी डॉलर की जगह और मुद्राओं के का उपयोग करें ताकि विश्व स्तर पे उनकी मुद्राएँ भी या करेंसीज भी स्ट्रांग हो। व्यापार के क्षेत्र में जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या विकासशील देशों के ऊपर ये विकसित देश का काफ़ी दबदबा है और इसी दबदबे को ख़त्म करने के लिए BRICS देशों द्वारा व्यापार ब्लॉक बनाने का लक्ष्य बनाया गया था। 1948 में ISRAEL की स्थापना की गई और ये यहूदियों के लिए एक देश अलग से बनाया गया था। ये बहुत छोटा देश है जो कि चारों तरफ से दुश्मन देश जो अरब कंट्रीज़ हैं उससे ये चारों तरफ से घिरा हुआ है। हाल ही के कुछ सालों में ISRAEL जो है आर्थिक रूप से बहुत ही सुदृढ़ और एक पावरफुल नेशन बनकर विश्व की राजनीति में उतर कर आया है और इसका जो रक्षा बजट है वो 17.8 बिलियन डॉलर रुपए है। इजरायली सेना दुनिया की चौथी सबसे बड़ी सेना में से आती है और इनके पास एंटी बॉलिस्टिक डिफेंस सिस्टम है जो उस इलाके में केवल यही एक देश है जिसके पास है। ISRAEL का सैटेलाइट सिस्टम भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग और पावरफुल है। ISRAEL एक पूंजीवाद देश है और इसकी अर्थव्यवस्था जो है एक उन्नत मुक्त बाजार के रूप में आधारित है और संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास अगर आप सूचांक देखें तो उसमें ISRAEL की पोजीशन जो है ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन है पूरे वर्ल्ड में और एक वेरी हेल्दी डेवलप्ड कंट्री की श्रेणी में आता है। ISRAEL में कृषि अत्यंत विकसित उद्योग के रूप में है और इसके जो आधुनिक विश्वविद्यालय हैं या एजुकेशन का जो सिस्टम है वो भी काफ़ी उन्नत है। इनकी इंडस्ट्रीज़ या प्रौद्योगिकी है, जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी काफ़ी अच्छे स्तर पर हैं। विश्व राजनीति में ISRAEL एक बहुमुखी आर्थिक संपन्न सैन्य और शक्तिशाली देश है और ये एक महाशक्ति के रूप में उभर कर आएगा। भारत और ISRAEL के संबंध भी काफ़ी अच्छे हैं और शुरुआती दौर में भारत के उनके साथ राजनयिक संबंध नहीं थे। 2015 के बाद भारत और ISRAEL खुले तौर पर एक दूसरे का सहयोगी बन गए हैं। RUSSIA या रूस 1991 में जब सोवियत संघ के विघटन के बाद रूस एक प्रभावशाली और शक्तिशाली देश बनके विश्व के राजनीतिक स्तर पर आया है। ये एक परमाणु संपन्न देश है और अमेरिका को ये कड़ी टक्कर दे सकता है भविष्य में। विघटन के बाद शॉक थेरेपी के बाद से रूस की अर्थव्यवस्था या इकोनॉमिक कंडीशन काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। रूस जो है यूरोप की पांचवी सबसे बड़ी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था है, परंतु यूरोप के काफ़ी देशों के साथ इनके मतभेद हैं। रूस की जो स्पेस टेक्नोलॉजी है, इसकी जो ऊर्जा या एनर्जी, थर्मल एनर्जीज और दूसरे टाइप की जो एनर्जीज हैं, परियोजनाएँ हैं, वो चला रही हैं, चला रहा है और ये काफ़ी संपन्न देश बनते जा रहा है। पश्चिमी देशों के अप्रत्यक्ष विरोध के बावजूद रूस की ताकत उभर कर आ रही है। रूस की साइबर या सूचना युद्ध में ज़बरदस्त क्षमता है और विश्व में कुछ अहम चुनौतियाँ पैदा करता है दूसरे देशों के लिए। रूस अपने करीबी मुल्कों में एक क्षमतावान सैन्य शक्ति है। वर्तमान में रूस जो है अपने पुराने सोवियत संघ काल के महाशक्ति के पद को पुनः प्राप्त करने का प्रयास कर रहा है और रूस के जो आर्थिक संबंध हैं, राजनीतिक संबंध हैं, वो काफ़ी सुदृढ़ और स्ट्रॉन्ग हैं। रूस में तेल या पेट्रोल, प्राकृतिक गैस या नेचुरल गैस, तांबा, हीरा और सोने जैसे काफ़ी भंडार हैं और कृषि के क्षेत्र में भी रूस एक प्रमुख केंद्र बिंदु के रूप में उभर कर आ रहा है। ये जितने भी संगठन या देश हैं, ये एक तरीके से कूटनीतिक या डिप्लोमेटिक भाषा में अमेरिका को ये बताया जा रहा है कि ये अमेरिका विरोधी गठबंधन नहीं है, बल्कि ये अमेरिका के अकेले सुपर पावर होने को चुनौती दे रहे हैं।